Hello guys, welcome back to my channel. तो आज हमारे सामने खड़ी है Mahindra XUV700। 2021 में लॉन्च हुई थी और ये आप 2023 का फर्स्ट जनरेशन वेरिएंट आप देख रहे हैं। पेट्रोल और डीजल में आती है। रेंज शुरू होती है थर्टीन लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड से और टॉप मॉडल कीमत है ex showroom twenty five lakh rupees. ये आप इसका आज टॉप एंड वेरिएंट देख रहे हैं AX7, जिसकी कीमत है ex showroom twenty two lakh rupees. India के चाकन एंड महाराष्ट्र प्लांट में असेंबली होती है ऑल न्यू XUV700 की। ये आप इसका फ्रंट व्हील ड्राइव वेरिएंट देख रहे हैं, but XUV700 का ऑल व्हील ड्राइव वेरिएंट भी आता है, जिसकी एक्स शोरूम कॉस्ट है ऑलमोस्ट 25 लाख रुपीस। राम कृपा अनंथा ने डिजाइन की है XUV700, जिन्होंने Scorpio Classic and XUV500 भी डिजाइन की थी। ये आप इसका आज सिल्वर कलर देख रहे हैं, रेड, ब्लू, ग्रे, व्हाइट को मिला के ऑलमोस्ट 6 कलर के ऑप्शंस मिलेंगे। डुअल टोन कलर का ऑप्शन आएगा। आइए देखते हैं इसकी की। की की बात करें तो की आपको कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलेगी। की में आपको 3 बटन्स मिलेंगे, लॉक, अनलॉक और बूट ओपन करने के लिए। इलेक्ट्रॉनिक टेलगेट आता है तो डबल टैप से आपका बूट अनलॉक भी हो जाएगा और चाबी से ही आप बूट को क्लोज कर सकते हैं। इस वाले बटन से आप इसके फिजिकल की को रिमूव करेंगे। पीछे महिंद्रा का लोगो है बट अभी वो विजिबल नहीं है। ऐसी आपको 2 रिमोट की देखने के लिए मिलेंगी। की में यही सारी चीज़ें थी। आइए देखते हैं फ्रंट से। फ्रंट से देखें तो फ्रंट से पूरी कार कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलती है। बड़ा सा महिंद्रा का लोगो है, फ्रंट पार्किंग कैमरा है और यहाँ पे आएगी आपको क्रोम फिनिश में रेडिएटर ग्रिल, नीचे स्किड प्लेट है, एडास लेवल 2 का सेंसर है। एडास लेवल 2 के अंदर आपको कई सारी सेफ्टी फीचर्स देखने को मिलेंगे, जैसे forward collision warning, lane keep assist, driving assistance, 360 view camera, hill hold control, hill descent control. ये सारी चीज़ें आपको लेवल 2 के अंदर आएंगी। लेवल 2 का कैमरा आप फ्रंट की विंडशील्ड पे भी देखने को मिलेगा। बोनेट पे कुछ डिजाइंस हैं और यहाँ पे मिलेंगी आपको इसकी reflect based automatic LED headlamps cornering light के साथ। और यहाँ पे आएंगी आपको इसकी DRLs and indicators, LED fog lamps हैं। और यहाँ से करेंगे आप कार को टो इमरजेंसी में। और राइट साइड से देखें तो राइट साइड से पूरी कार कुछ इस तरीके से देखने को मिलती है। पूरी कार पे बॉडी क्लैडिंग है और यहाँ मिलेंगे आपको इसके रेन सेंसिंग वाइपर्स और यहाँ मिलेंगे आपको इसके diamond cut alloy wheels, Mahindra का लोगो है। इसके साइज़ की बात करें तो 235 60 आर अठारह एटीन इंच के अलॉय व्हील्स हैं, MRF के टायर्स हैं, वंडर इको लाइट के। आगे डिस्क ब्रेक, पीछे भी आपको डिस्क ब्रेक आएंगे, ABS EBD as an standard मिलेगा। नीचे 360 व्यू के लिए कैमरा है, वेलकम फंक्शन है।
और यहाँ देखें तो यहाँ पे मिलेंगे आपको electrically retractable door handles, lower garnish है, बी पिलर आपको पियानो फिनिश में देखने के लिए मिलेगा और ऊपर आएगी आपको इसकी roof rail, shark fin antenna है, फुल साइज पैनोरामिक सनरूफ है। और यहाँ से फिल करेंगे आप इसमें पेट्रोल और डीजल। अगर कार अनलॉक है तो आप प्रेस करके ही अनलॉक कर सकते हैं कैप को। और यहाँ से फिल करेंगे आप इसमें D E F fluid, AdrenoX की बैजिंग है। और पीछे से देखें तो पीछे से पूरी कार कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलेगी। यहाँ पे आएंगी इसकी एलईडी टेल लाइट्स, इंडिकेटर्स हैं, न्यू महिंद्रा का लोगो है, रिवर्स पार्किंग कैमरा है, XUV700 की बैजिंग है, टॉप मॉडल AX7 की बैजिंग। और पीछे आएंगे आपको सेफ्टी में दो reverse parking sensors, tow hook आपको इस जगह मिलेगा। और यहाँ पे आएंगे आपको इसके reflectors, main exhaust tail pipe है। आइए ओपन करके देखते हैं बूट। सिंगल प्रेस से ही बूट अनलॉक हो जाएगा और कुछ इस तरीके से दिखेगा बूट। और सीट जब अनफोल्ड रहेंगी तो यहाँ पे मिलेगा आपको 120 लीटर का boot space. Rear seat fold करने का ऑप्शन यहाँ पे आएगा। 50-50 स्प्लिट फंक्शन है सीट में। सेकंड रो में 60-40 स्प्लिट फंक्शन आएगा। यहाँ पे मिलेंगे आपको इसके ग्रैब हैंडल, लाइट नहीं मिलेगी और सब वूफर आपको इस जगह आएगा। XUV700 का बूट मैट है। यहाँ पे मिलेंगी आपको इसके tool kit. Spare wheel remove करने के लिए आपको इस, इस नट को लूज करना पड़ेगा। इमरजेंसी किट है। कर देते हैं फाइनली बूट को क्लोज। और यहाँ पे आएंगे आपको इसके rear defogger, wiper, high mount stop lamp, washer आपको इस जगह देखने के लिए मिलेगा। आइए चलते हैं लेफ्ट साइड में। लेफ्ट साइड से पूरी कार कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलेगी। 4.6 मीटर लेंथ है, 1.6 मीटर हाइट है और 180 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस देखने के लिए मिलेगा। एक्सटीरियर में यही सारी चीज़ें थी। आइए चलते हैं फाइनली इंटीरियर में। अगर चाबी आपके पास है तो सिंगल आप प्रेस करके डोर को अनलॉक कर सकते हैं। ट्रिम की बात करें तो वो आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगी। डुअल टोन ट्रिम है, ब्लैक विद वाइट कलर के इंसर्ट के साथ। लेदर का यूज़ है, पियानो फिनिश में इंसर्ट्स हैं। और यहाँ पे मिलेगा आपको उसका पावर विंडो का बटन, 1 लीटर का बोतल होल्डर है, साइड में आपको अम्ब्रेला होल्डर भी आएगा। सिल्वर फिनिश में डोर हैंडल्स हैं, सेंटर लॉकिंग का बटन है। स्पीकर आपको इस जगह देखने को मिलेगा। पर्टिकुलर इस वाले वेरिएंट में आपको सोनी के 9 स्पीकर का म्यूजिक सिस्टम आएगा। सोनी की ब्रांडिंग आपको इस जगह मिलेगी। ट्यूटर है और यहाँ पे मिलेगी आपको सिंगल टोन में लेदर अपहोल्स्ट्री सीट्स।
एडजस्टेबल हेडरेस्ट हैं, थ्री पॉइंट सीट बेल्ट हैं, seat belt pre tension load limiter के साथ आएंगी विद हाइट एडजस्टेबल फंक्शन के साथ। सीट में एयरबैग की बैजिंग है और ऐसा दिखेगा dashboard. Same dual tone dashboard है ब्लैक विद आइवरी लेदर के साथ। आइए चलते हैं अंदर। डोर थर्ड आपको कुछ इस तरीके से सुनने के लिए मिलेगी और पूरा डैशबोर्ड कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलेगा। हार्ड डैशबोर्ड है, एयरबैग की बैजिंग है और यहाँ पे मिलेगा आपको इसका एसी वेंट सिल्वर फिनिश के साथ। आइए देखते हैं ग्लव बॉक्स। ग्लव बॉक्स की बात करें तो वो आपको कुछ इस साइज़ का देखने को मिलेगा। दो कंपार्टमेंट में ग्लव बॉक्स है, कोड या लाइट का ऑप्शन नहीं आएगा। नीचे एम्बिएंट लाइटिंग का भी ऑप्शन है, डुअल स्टिचिंग है और ऐसा दिखेगा सेंटर कंसोल। और यहाँ पे आएगा आपको टेन इंचेस का smart play infotainment system, AdrenoX की बैजिंग है, नीचे दो एसी वेंट्स हैं और यहाँ पे मिलेगा आपको dual zone climate control AC, कुछ शॉर्टकट बटन्स हैं, passenger air bag on off करने का ऑप्शन है, सीट बेल्ट रिमाइंडर के ऑप्शंस हैं, हज़ार लाइट ऑन ऑफ करने का ऑप्शन है, 360 व्यू कैमरा चेक करने के लिए है, ड्राइव मोड चेंज करने के ऑप्शंस हैं। टोटल आपको चार ड्राइव मोड देखने को मिलेंगे और नीचे आएगा आपको USB charging port, Apple CarPlay Android Auto connect करने का ऑप्शंस हैं, साइड में कुछ स्पेस है और उसी के नीचे मिलेगा आपको इसका वायरलेस चार्जर। और यहाँ पे देखें तो यहाँ पे मिलेगा आपको सिक्स स्पीड का मैनुअल Transmission, सिक्स स्पीड के automatic Transmission का भी ऑप्शन है टॉर्क कन्वर्टर के साथ। इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक के कंट्रोल्स हैं, ऑटो होल्ड का ऑप्शन है। और यहाँ देखें तो यहाँ पे आएगा आपको infotainment को कंट्रोल करने के लिए नॉब, म्यूजिक सेलेक्ट करने का ऑप्शन है, फेवरेट के ऑप्शन हैं, कॉल उठाने कॉल काटने का ऑप्शन हैं। और यहाँ पे मिलेंगे आपको इसके दो कप होल्डर्स और यहाँ पे मिलेगी आपको सेम आइवरी लेदर के साथ आर्म रेस्ट। आइए ओपन करके देखते हैं। कुछ इतना स्पेस देखने को मिलेगा आर्म रेस्ट के अंदर कि आप यहाँ पे भी रख सकते हैं। की के लिए सिंबल भी बनाया गया है। आइए एक बार स्लाइड करके देखते हैं तो आपको स्लाइडिंग का भी ऑप्शन मिलेगा आर्म रेस्ट के अंदर। पूरे सेंटर कंसोल पे आपको पियानो फिनिश भी देखने के लिए मिलेगी। और ऊपर देखें तो यहाँ पर मिलेगा आपको इसका manual dimming IRVM, sun glass holder है, एलईडी लाइट के कंट्रोल्स हैं, बट अभी नहीं जल रही है क्योंकि कार क्लोज है। सनरूफ के कंट्रोल्स हैं, एसओएस इमरजेंसी के कंट्रोल्स हैं। और यहाँ देखें तो यहाँ पर मिलेगा आपको वैनिटी मिरर, लाइट नहीं मिलेगी। और यहाँ देखें तो यहाँ आपको कुछ भी नहीं देखने को मिलेगा। और ऊपर आएंगे आपको रूफ माउंटेड इसके ट्यूटर, सेम यहाँ भी ट्यूटर मिलेगा। सॉफ्ट ओपनिंग के साथ ग्रैब हैंडल है, S R S curtain airbag की बैजिंग है। को ड्राइवर डोर पे यही सारी चीजें थी। आइए फाइनली चलते हैं रियर पैसेंजर साइड डोर पे।
डोर ट्रिम की बात करें तो वो पूरी आपको सेम देखने को मिलेगी, सेम डुअल टोन फिनिश है, पियानो फिनिश में इंसर्ट्स हैं, पावर विंडो का बटन है, वन लीटर का बोतल होल्डर है, स्पीकर, और यहाँ पे आएगा आपका सिल्वर फिनिश में डोर हैंडल, सेंटर लॉकिंग का बटन है। और ऐसी मिलेंगी आपको second row seats, ivory leather upholstery seats हैं, सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट फंक्शन है, एडजस्टेबल हेडरेस्ट है, बीच वाले के लिए फिक्स्ड हेडरेस्ट आएगा, आइसोफिक्स चाइल्ड सीट माउंट्स हैं, थ्री पॉइंट सीट बेल्ट्स हैं, बीच वाले के लिए लैप बेल्ट आएगी। और इस वाले लीवर से आप इस सीट को फोल्ड कर सकते हैं थर्ड रो में जाने के लिए। इस तरीके से पूरी सीट फोल्ड हो जाती है। आइए फाइनली चलते हैं थर्ड रो में। सीट को कर देते हैं अनफोल्ड। सो पीछे वाली सीट पे अगर स्पेस की बात करें तो वो ऑलमोस्ट बिल्कुल ना के बराबर है और अंडर थाई सपोर्ट तो बिल्कुल है ही नहीं, बट पीछे बच्चे ही बैठ सकते हैं। एसी वेंट्स हैं, बोतल होल्डर है। यहाँ देखें तो यहाँ पे आपको ट्वेल्व वी का पावर सॉकेट मिलेगा, सेम वन लीटर का बोतल होल्डर है, एसी वेंट्स हैं और यहाँ से आप इसके फ्लो को भी कंट्रोल कर सकते हैं। ऊपर ग्रैब हैंडल्स हैं, कोट हुक है, ट्यूटर है और पीछे वाली सीट पे एडजस्टेबल हेडरेस्ट भी देखने के लिए मिलेंगे। सीट में रिक्लाइन वगैरह का ऑप्शन नहीं मिलेगा। यहाँ भी ट्यूटर आएगा, सॉफ्ट ओपनिंग के साथ ग्रैब हैंडल है, कोट हुक है। थर्ड रो में यही सारी चीज़ें थी। आइए चलते हैं सेकंड रो में। सेम आप पीछे से ही सीट को अनफोल्ड कर सकते हैं इस तरीके से। आइए चलते हैं सेकंड रो में। आपको अंदर जाने और निकलने में थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ सकती है। सेकंड रो से डैशबोर्ड के पूरे व्यू की बात करें तो वो पूरा आपको कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलेगा। सेंटर कंसोल में दो एसी वेंट्स हैं, यूएसबी सी चार्जिंग पोर्ट है, कुछ स्पेस है। और सीट के पीछे स्पेस की बात करें तो वो सेकंड रो में आपको बहुत अच्छा खासा देखने के लिए मिलता है। सीट के पीछे पॉकेट्स हैं, सेम आपको ड्राइवर सीट के पीछे भी पॉकेट्स मिलेगी। सेकंड रो सीट्स को आप रिक्लाइन भी कर सकते हैं इस वाले लीवर को प्रेस करके। कुछ इतनी रिक्लाइन हो जाती है सीट।
और यहाँ मिलेंगे आपको सेम सॉफ्ट ओपनिंग के साथ ग्रैब हैंडल, साथ में कोट हुक है, एलईडी लाइट है। सेम यहाँ भी आपको ग्रैब हैंडल मिलेगा, कोट हुक है, रीडिंग लाइट है, सी पिलर पे भी एस आर एस एयरबैग की बैजिंग है। सो सेकंड रो पे यही सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। और फ्लोर देखें तो फ्लोर आपको ऑलमोस्ट पूरा फ्लैट देखने के लिए मिलेगा, तो तीन पैसेंजर आप कंफर्टेबली बैठ के जा सकते हैं इसके अंदर। XUV700 का सिक्स सीटर और फाइव सीटर वेरिएंट भी आता है। चलते हैं ड्राइवर साइड एरिया पे। सीट में वेलकम फंक्शन है। ड्राइवर डोर की बात करें तो डोर ट्रिम कुछ आपको इस तरीके से देखने को मिलेगी, सेम डुअल टोन ट्रिम है, क्रीम कलर के इंसर्ट्स हैं, सिल्वर फिनिश में इंसर्ट्स हैं। और यहाँ पे मिलेंगे आपको इसके चारों पावर विंडो के buttons, automatic up and automatic down खाली ड्राइवर साइड एरिया में आएगा एंटी पिंच फंक्शन के साथ। चाइल्ड सेफ्टी का बटन है, लॉक अनलॉक करने के ऑप्शंस हैं, ओ आर वी एम्स के इंटरनल एडजस्टमेंट के कंट्रोल्स हैं, फोल्ड एंड फोल्ड करने के ऑप्शंस हैं। और सेम यहाँ पे मिलेंगे आपको सिल्वर फिनिश में डोर हैंडल, सेंटर लॉकिंग का बटन है। और यहाँ पे मिलेंगे आपको इसके इलेक्ट्रिकली एडजस्टमेंट सीट के controls, eight way electric adjustment driver seat है विद थ्री मेमोरी फंक्शन के साथ। सीट में लंबर सपोर्ट है। और यहाँ पे मिलेंगे आपको इसके तीन पैडल, साइड में डेड पैडल है। बोनेट ओपन करने के लिए आपको ये वाला लीवर मिलेगा। और यहाँ देखें तो यहाँ पे मिलेंगे आपको इसके ऑटोमेटिक इंजन स्टार्ट स्टॉप के कंट्रोल्स, हिल डिसेंट के कंट्रोल्स हैं, ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन है, हेडलाइट लेवलर है। आइए चलते हैं फाइनली अंदर। जैसे ही आप डोर को क्लोज करेंगे तो सीट ऑटोमेटिकली अपने आप आगे आ जाएगी। आप एक बार देख सकते हैं। स्टीयरिंग व्हील की बात करें तो वो आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। Three spoke leather wrap steering wheel है, पियानो फिनिश में इंसर्ट्स हैं, सिल्वर फिनिश में भी इंसर्ट्स आएंगे। और बीच में मिलेगा आपको न्यू महिंद्रा का लोगो, एस आर एस एयरबैग की बैजिंग है। और यहाँ देखें तो यहाँ पे मिलेंगे आपको infotainment को कंट्रोल करने के बटन, रेन सेंसिंग वाइपर्स के कंट्रोल्स हैं, ऑटोमेटिक हेडलाइट के कंट्रोल्स हैं, एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल के बटन्स हैं, एम आई डी को कंट्रोल करने के ऑप्शंस हैं। स्टीयरिंग की एडजस्टमेंट को देखें तो खाली आपको टिल्ट फंक्शन मिलेगा, टेलीस्कोपिक नहीं आएगा। और ऐसा दिखेगा पूरा आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। 10.25 इंचेस की टी एफ टी स्क्रीन देखने के लिए मिलेगी। आइए ऑन करते हैं एक बार इग्निशन को। ऑन करते ही पूरा आपको कुछ इस तरीके से लेआउट देखने के लिए मिलेगा। सिंगल प्रेस में ही आपको दोनों स्क्रीन ऑन देखने के लिए मिलेंगी। infotainment भी ऑन हो चुका है, एसी भी ऑन हो चुका है। एक बार ये ब्लू को कर देते हैं कम।
और यहाँ देखें तो यहाँ पे दिखेगा आपको all digital instrument cluster, left side में आपको डिजिटल स्पीड है, फ्यूल इंडिकेटर है, और यहाँ पे आएगा आपको इसका coolant temperature, gear position indicator, tachometer की रीडिंग है, और बीच में दिखाएगा आपको फ्यूल इन्फो की रीडिंग्स, कुछ वार्निंग लाइट्स हैं, आउटसाइड टेम्परेचर है, डिजिटल क्लॉक है, जिप जैप जूम मोड है, अभी फ़िलहाल ये जैप मोड पे है, स्टीयरिंग की वार्निंग दिखा रहा है, रेंज दिखा रहा है, एवरेज, टॉगल करके देखते हैं एक बार, फ्यूल इन्फो, व्हीकल इन्फो में देखते हैं, नेविगेशन थोड़ा सा लैगी है, यहाँ पे दिखा रहा है आपको टायर प्रेशर इंफॉर्मेशन, साथ में आपको टेम्परेचर भी बताएगा कार का, टॉर्क एंड पावर का ग्राफ है। सो ये सारी चीज़ें आपको व्हीकल इन्फो में देखनी पड़ेंगी। करते हैं बैक इसको, नेविगेशन देखते हैं। सो ने बीच में दिखाएगा आपको अभी फ़िलहाल नेविगेशन। करते हैं एक बार बैक, देखते हैं ड्राइविंग असिस्टेंस में अभी दिखा रहा है फॉरवर्ड कोलिजन वार्निंग। वो जब ये ड्राइविंग असिस्टेंस तभी काम करेगा जब कार ऑन होगी। करते हैं इसको फाइनली बैक, देखते हैं डिस्प्ले लेआउट में क्या सारी चीज़ें हैं। थोड़ा सा लैगी है, मिनिमल नॉर्मल मोड है, इंफॉर्मेशन मोड है। मिनिमल में देखते हैं मिनिमल में क्या सारी चीज़ें हैं। सो अभी ये ड्राइविंग असिस्टेंट मोड पे लगा हुआ है। सेटिंग्स देखते हैं, सेटिंग्स में दिखाएगा ड्राइविंग असिस्टेंट डेटा है, ए ई एफ ऑटो रीसेट है, passenger air bag on off करने के लिए, ब्लाइंड व्यू मॉनिटरिंग system है, एडास लेवल में आपको टी डिटेक्शन मॉनिटरिंग system भी दिखाएगा, ड्राइवर की हैंडलिंग वगैरह को मॉनिटर करके रेस्ट करने के लिए बोलेगा, अलर्ट वार्निंग है, ड्राइव इन्फो है। सो ये सारी चीज़ें तो आपको एम आई डी में देखने के लिए मिलेंगी। आइए देखते हैं infotainment. Infotainment होम पेज पे कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलेगा। इस वाले नॉब से भी आप स्लाइड कर सकते हैं infotainment को। Phone, navigation, application, Android Auto, Apple CarPlay, side में डिजिटल क्लॉक दिखा रहा है। touchscreen का रिस्पॉन्स बहुत अच्छा है। म्यूज़िक के कंट्रोल्स हैं, फ़ोन सेटिंग के कंट्रोल्स हैं। एप्लीकेशंस में देखते हैं, एप्लीकेशंस में फोल्डर वगैरह ऐड करने का ऑप्शन है, कार इन्फो के, क्लाइमेट कंट्रोल के, कनेक्टेड ऐप के कंट्रोल्स हैं, जस्ट डायल वगैरह, ये सारी चीज़ें आपको देखने के लिए मिलेंगी। नेविगेशन देखते हैं एक बार, स्क्रीन में नेविगेशन कैसा दिखता है। फुल व्यू में नेविगेशन कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलेगा। इनबिल्ट नेविगेशन है। इस नेविगेशन में आपको तीन साल का सब्सक्रिप्शन देखने को मिलेगा AdrenoX के साथ। AdrenoX ऐप से कई सारे कनेक्टिविटी के कंट्रोल कर सकते हैं आप कार के, जैसे service interval, geo fencing monitoring system, climate control AC के टेम्परेचर को सेट करना, ये सारी चीज़ें आप फ़ोन से ही कंट्रोल कर सकते हैं।
तीन साल के बाद आपको खुद से रिचार्ज कराना पड़ेगा AdrenoX का। एक बार देखते हैं सेटिंग्स। अभी फ़िलहाल सेटिंग नहीं दिखा रहा है। ऊपर से स्लाइड करके देंगे तो नोटिफिकेशन सेंटर आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। कार में वैलेट मोड है तो वैलेट टाइम करते ही आप स्क्रीन को लॉक कर सकते हैं। रोड साइड असिस्टेंस के कंट्रोल हैं, एस ओ एस इमरजेंसी के कंट्रोल्स हैं, आईपॉड, ब्लूटूथ, रेडियो। एक बार नीचे से स्लाइड करके देखते हैं, नीचे से आपको ऐप के कंट्रोल्स मिलेंगे। अभी फ़िलहाल सेटिंग नहीं ओपन हो रही है। बोनट को ओपन करने के लिए आपको सेम ये वाला लीवर पुल करना पड़ेगा। बोनट ओपन होते ही आपके हज़ार लाइट ऑन हो जाएंगी, जैसे कि सभी महिंद्रा कार में होता है। कर देती है डोर को क्लोज। सो यहाँ पे मिलेगा आपको 2.2 लीटर का inline four cylinder turbocharge diesel engine, जिसकी पावर की बात करें तो 182 bhp की पावर मिलेगी एंड 450 Nm का टॉर्क आएगा। 16 का एवरेज मिलेगा 60 लीटर के डीजल टैंक से। 0 टू 80 जाएगी ऑलमोस्ट 9 सेकंड में और 190 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड मिलेगी। आइए देखते हैं क्लोजअप में इंजन को। यहाँ से फिल करेंगे आप इसमें वॉशर फ्लूइड, कूलेंट फिल करने का ऑप्शन है, बोनट पे इंसुलेशन है। बोनट ओपन होने पे आपकी इसकी हज़ार लाइट भी ऑन हो जाएंगी। कर देते हैं बोनट को क्लोज। सो कैसी लगी XUV700 comment में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और कुछ रह गया हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।